Hey guys, welcome back to the session. आज हम बात करने वाले हैं क्राइसिस इन श्रीलंका के ऊपर। बेसिकली ये हमारे रिपोर्ट राइटिंग की फोर्थ वीडियोस होने वाली है। आपने इसके पहले की अगर तीन वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ जाकर के आप उन तीन वीडियो को ज़रूर से वॉच कीजिएगा। आपको अगर सेशन अच्छा लगता है तो ज़रूर से लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है गाइस। शुरू करते हैं अपने सेशंस को। अ, Sri Lanka is facing its worst ever economic crisis with electricity blackout and shortage of essential good. मतलब क्या है कि बिजली बंद होने और आवश्यक वस्तुओं की कमी के कारण श्रीलंका अपने अब तक के सबसे खराब आर्थिक संकट का सामना कर रहा है। The country is going through a severe foreign exchange reserve crisis leading to a rise in petroleum prices and inflation. मतलब क्या है इसका कि जो श्रीलंका है एक गंभीर विदेशी मुद्रा संकट भंडार से गुजर रहा है, जिससे पेट्रोलियम की कीमतों और मुद्रास्फीति में वृद्धि हो रही है। मतलब क्या है इसका, ये देखो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो हमने लिखा इसका मतलब होता है कि किस कंट्री के पास कितना फॉरेन मनी है, ठीक है। जैसे कि हमने सुना होगा कि जो हमारी कंट्री है या फिर कोई सी भी कंट्री है वो अपना बिजनेस किस में करती है, वो अपना बिजनेस करती है डॉलर में, ठीक है। तो बेसिकली ये जो डॉलर है इसी को हम बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, और ये जो है वो अभी श्रीलंका के पास कमी हो गई थी इस चीज़ की। तो हमें क्या देखने को मिला कि वहाँ पेट्रोलियम की जो कीमतें थी वो बढ़ गई थी और जो उसकी करेंसी थी उसके भी, अ, बोल सकते हो जो प्राइस थी वो घट गई थी, और इसका एक तरीके से हम क्या बोल सकते हैं कि वहाँ पर हमें economic crises देखने को मिला था। सेकेंड हमारा पैराग्राफ क्या है कि many Sri Lankan nationals are also fleeing to other countries to escape the crisis. अब जब श्रीलंका में क्राइसिस आया तो बहुत सारे श्रीलंकाई नागरिक ऐसे भी थे जो इस संकट से बचने के लिए दूसरे देशों की ओर पलायन कर गए, मतलब कि अपने देश को छोड़ करके दूसरे देश में भी चले गए। द आइलैंड्स फॉरेन, अब देखो ये द आइलैंड्स फॉरेन है, इसका मतलब हम क्या बोल सकते हैं, और बेसिकली ये श्रीलंका को ही डिनोट कर रहा है। The islands, islands foreign reserve have hit rock bottom with commercial bank unable to secure dollar to finance import of food, fuel and medicine. इसका मतलब क्या है कि द्वीपीय के यानी कि द्वीप के विदेशी भंडार में भारी गिरावट आई। बिल्कुल सही बात है। हमने क्या बोला कि जो, अ, अ, श्रीलंका है उसके पास ये जो डॉलर है इसकी कमी हो गई थी, तो इस गिरावट के कारण क्या हुआ कि वहाँ के जो वाणिज्यिक बैंक थे वे भोजन, ईंधन और दया, अ, दवाओं के आयात के, अ, ठीक है, आयात को करने में, अ, असमर्थ थे, ठीक है। मतलब कि जैसे जो डॉलर था वहाँ पे डॉलर की कमी हो गई, तो इससे क्या हुआ, इनके जो करेंसी है, जो इनकी करेंसी है उसका जो, अ, वैल्यू है वो काफ़ी कम हो गई। इसके कारण क्या हुआ कि वहाँ के जो बैंक थे जो क्या लाते थे खरीद के, दवाएँ खरीद के लाते थे, जो हमारे इसेंशियल फूड हो गए, फ्यूल हो गए, मेडिसिन हो गए, ये सभी जो वहाँ से आयात करी जाती थी, इम्पोर्ट करे जाते थे, वो अब आने बंद हो गए थे, ठीक है। तो इससे भी हमें क्या हुआ, एक तरीके का क्राइसिस वहाँ देखने को मिला था।
The COVID-19 pandemic in 2020 made the bad situation worse. It reduced foreign worker remittances, cripped and lucrative tourism sector. मतलब क्या है इसका कि 2020 में कोविड नाइन्टीन महामारी ने खराब स्थिति को बदतर से बदतर बना दिया। बोल सकते हो कि श्रीलंका की जो हालत है वो तो थोड़ी ठीक-ठाक हो सकती थी, लेकिन ये जो कोविड नाइन्टीन का, अ, बोल सकते हो पेंडेमिक रहा, महामारी रही, इसमें क्या हुआ कि इसने जो श्रीलंका की स्थिति है उसे और बदतर बना दिया, उसकी और हालत खराब कर दी। विदेशी श्रमिकों के प्रेषण, अ, प्रेषण ने आकर्षण पर्यटन क्षेत्र का पंगु बना दिया। मतलब कि, अ, बोल सकते हो ना कि काफ़ी ज़्यादा सिचुएशन जो है वो, अ, रोस्ट हो गई और ज़्यादा ख़राब हो गई। अभी हमने, अ, एक बड़ा था इम्पैक्ट ऑफ कोविड नाइन्टीन, ठीक है, ऑन ग्लोबल इकोनॉमी। तो अगर उस सेशन को आपने देखा है तो आपको पता होगा कि मैंने उसमें भी बताया था कि जो टूरिज्म था उस पर जो हमारा श्रीलंका कंट्री थी वो काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट थी, लेकिन, अ, कोविड नाइन्टीन के वजह से क्या हुआ कि हमारे जो, अ, टूरिज्म है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट हुई थी। तो श्रीलंका में क्राइसिस हमें देखने को मिला, ठीक है। अगर वीडियो नहीं देखा है देन आप वॉच कर लीजिएगा। अ, उससे क्या हुआ, देखो जो यहाँ पर पर्यटन आते थे वे अब वहाँ गए नहीं, तो वहाँ का जो, अ, मुद्रा भंडार था वो एक तरीके से कम होने लगा, ख़त्म होने लगा, जो कि उन्हें एक बोल सकते हो कि क्राइसिस की ओर ले जाने लगा, ठीक है। Export of tea, rubber, species, मतलब spices and garment suffered a huge losses. अब जो, अ, चीज़ें जो हमारा श्रीलंका है वो एक्सपोर्ट करता था, बेचता था, जैसे कि चाय हो गया, रबर हो गया, मसाले हो गए, गारमेंट्स हो गए, इनके निर्यात में उसे भारी नुकसान हुआ, ठीक है। ये जो चीज़ें वो एक्सपोर्ट करता था उसमें उसको हो गया काफ़ी ज़्यादा घाटा, ठीक है। ये घाटा होने से उसे क्या हुआ, due to rise in government expenditure the fiscal deficit exceed ten percent in twenty twenty to twenty twenty one. मतलब क्या है इसमें, इसका मतलब यह है कि जो सरकार है, ठीक है, उसका चाय, रबर, मसाला, जो भी चीज़ें वो गारमेंट्स के सामान जो भी वो, अ, निर्यात किया करता था, एक्सपोर्ट किया करता था one country to another country, उसमें हुआ उसको घाटा, मतलब काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो गया, जिससे और सरकार की क्या हो गई, सरकार की जो, अ, बोल सकते हो एक्सपेंडिचर है, ठीक है, सरकार का जो खर्चा है वो दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में टेन परसेंटेज जो उसकी राजकोषीय घाटा है, ठीक है, वो तो हुआ, ठीक है, जो सरकार की क्या है एक तरीके से बोल सकते हैं जो सरकार का एक्सपेंडिचर है वो बढ़ गया था, जिससे कि राजकोषीय घाटा जो है वो टेन परसेंट अधिक हो गया, ठीक है, मतलब सरकार को घाटा लग गया कितना, टेन परसेंटेज का, ठीक है। अब क्या हुआ, moreover in twenty twenty one all fertilizer import were banned to make the country a hundred percent organic farming nation overnight. मतलब क्या हुआ कि दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार इक्कीस में जो वहाँ की गवर्नमेंट थी उसने एक फैसला लिया, उसने निर्णय लिया कि हम क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट जो हमारे फर्टिलाइज़र यूज़ होते हैं कृषि में उसे अब हम यूज़ नहीं करेंगे, और उसने अपने फर्टिलाइज़र के यूज़ पर लगा दिया बैन। अब जब इसने फर्टिलाइज़र के यूज़ पर जो है वो बैन लगा दिया, और उसने क्या किया, उसने बोला कि अब जो हमारी फार्मिंग होगी वो कैसी होगी, वो ऑर्गेनिक वे में होगी, मतलब पूरी तरीके से जो बोल सकते हैं कि जैविक खेती वाले हम राष्ट्र बन जाएंगे। इससे क्या हुआ, ये जो फैसला है वो रातों रात लिया गया। तो इट इम्पैक्टेड फूड प्रोडक्शन। अब इसने क्या किया कि जो वहाँ की जो फूड प्रोडक्शन है, जो खाद्यान्न उत्पादन है, उस पर ये चीज़ जो है वो असर अपना दिखाना शुरू कर दिया। तो इसके कारण क्या हुआ, जो हमारी बोल सकते हो कि एक तरीके से जो फूड है, ठीक है, फूड का प्रोडक्शन है वो काफ़ी कम हो गया, जिससे हमें क्या देखने को मिला, the shortage pushed food prices of 25%, यानी कि जो हमारे फूड थे वो काफ़ी कम पैदा हुए। अब जब फूड ही कम पैदा होंगे तो जाहिर सी बात है कि जो हमारी प्राइस है फूड की वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि 25% जो हमारे खाद्यान्न की कीमतें हैं वो बढ़ गई, जिससे कि हमें वहाँ पर economic crises देखने को मिले, ठीक है। अब अगर हम एक्सपर्ट की और राय माने तो एक्सपर्ट क्या बोलते हैं, तो expert believe Sri Lanka should restructured its debt and establish a three year repayment structure. मतलब क्या है कि विशेषज्ञों का मानना है कि श्रीलंका को अपने कर्ज का पुनर्गठन करना चाहिए और तीन साल का पुनर्भुगतान ढांचा स्थापित करना चाहिए, ठीक है। बेसिकली देखो ये जो चीज़ है हमने कहाँ से लिया है, गूगल से लिया है, ठीक है, गूगल से लिया है। तो इसको मैंने डाल दिया as a prospective of factual data, ठीक है, इसको मैंने ऐड किया हुआ है, तो इसको आप लिख सकते हो या फिर गूगल पे भी मिल जाएगा, ठीक है। India has provided assistance of, यहाँ पे एट द रेट का मतलब डॉलर है, ठीक है, एट द रेट का मतलब डॉलर मान लेना, ठीक है। तो two point four billion dollar including of five hundred billion dollar loan deferment at one billion, ठीक है, one billion dollar credit line to enable the supply of essential commodities. यानी कि जो हमारी भारत सरकार है, भारत सरकार ने क्या किया है, भारत सरकार ने आवश्यक वस्तुओं के आपूर्ति को, मतलब भारत सरकार चाहती है कि जो श्रीलंका है उसमें जो एसेंशियल गुड्स हैं उनकी आपूर्ति बनी रहे, ठीक है, वहाँ के लोगों को एसेंशियल जो गुड है वो मिलते रहें। इसके लिए क्या है कि भारत सरकार ने पाँच सौ मिलियन डॉलर का जो ऋण है वो उपलब्ध कराया है। साथ ही साथ एक मिलियन डॉलर जो है वो भी, एक बिलियन डॉलर जो है वो भी क्रेडिट लाइन दिया है। अगर हम सारे लोन को इकट्ठा करते हैं, जोड़ते हैं, तो हमारे पास टोटल बनते हैं दो दशमलव चार बिलियन डॉलर, जो कि भारत ने किसकी सहायता के लिए दिया हुआ है, श्रीलंका के सहायता के लिए दिया हुआ है, ठीक है। तो एक बार मैं बता देता हूँ क्या है। एक्सपर्ट का मानना है कि जो श्रीलंका है उसको क्या करना चाहिए, अपने कर्ज का पुनर्गठन करना चाहिए और कम से कम तीन साल में उसको ढांचा स्थापित कर लेना चाहिए फिर से, ठीक है। और दूसरा पॉइंट इसमें यह है कि हमारे भारत सरकार ने जो है वो श्रीलंका में जितने भी एसेंशियल गुड्स हैं, जो भी आवश्यक वस्तुएं हैं, वे वहां पर आपूर्ति उनकी कराई जाए। इसके लिए भारत ने टोटल दो दशमलव चार बिलियन डॉलर की जो है वो हेल्प करी है श्रीलंका की, ठीक है।
The crisis should be used as an opportunity for New Delhi to trace out a solution to the Pak Bay Fishers dispute. यानी कि क्या कर सकते हैं, यानी कि हमारे जो गवर्नमेंट है, न्यू दिल्ली के जो गवर्नमेंट है वो क्या कर सकती है, भारत और श्रीलंका के बीच में हमने एक वीडियो करी थी, आपको याद है तो वो वीडियो क्या थी, ऐसे, ऐसे की एक सीरीज जो हम कर रहे थे उसमें थी India and its border challenges. तो उसमें हमने क्या किया था, हमने बात किया था श्रीलंका और भारत के बीच जो बॉर्डर चैलेंजेस हैं उसको लेकर के। तो हमने बेसिकली बताया था कि जो हमारे फिशर्समैन हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हो चैलेंज वहाँ पे आ जाता है, क्योंकि हमारे जो इंडियन फिशर्समैन होते हैं वो श्रीलंका के बॉर्डर में चले जाते हैं और जो sri Lankan फिशरमैन होते हैं वो हमारे इंडिया के बॉर्डर में आ जाते हैं। तो इस चीज़ का अगर हम परमानेंट सोल्यूशन देखें तो इस क्राइसिस के अवसर पर हम क्या कर सकते हैं और इस परमा इसका हम परमानेंट सोल्यूशन निकाल सकते हैं अगर हमारी भारत गवर्नमेंट ऐसा चाहती है तो, ठीक है। Nurturing the neighbourhood first policy with Sri Lanka is important for India to preserve its strategic interest in the Indian Ocean. मतलब क्या है, मतलब सीधा और, और स्पष्ट है कि अगर हमारी भारत सरकार चाहे तो इस अवसर का फायदा उठा करके जो श्रीलंका और भारत के बीच में जो एक पड़ोसी के नाते अच्छा रिश्ता होना चाहिए जो कि हमें हिंद महासागर में और मजबूत बना सकता है, वो हम अब कर सकते हैं। किसके थ्रू, इस क्राइसिस के थ्रू। मतलब इस क्राइसिस के थ्रू हम क्या करेंगे, उनको सपोर्ट करेंगे, उनके यहाँ अवेलेबिलिटी मुहैया कराएंगे, एक तरीके से बोलते हो उनके एक्सेस में करा देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा, अगर हम उनके मुश्किल वक्त में साथ देते हैं तो वो जाहिर सी बात है कि हमारी एक अच्छी दोस्ती हो जाएगी श्रीलंका के साथ, जिसके वो हम क्या करेंगे, हिंद महासागर में अपनी जो एक बोल सकते हैं कि सामरिक हित है, जो हमारे हित के लिए बोल सकते हो कि जो बात करी जाएगी उसमें हम एक तरीके से आगे रहेंगे, ठीक है। मतलब हमारा जो फायदा होगा वो हो सका, ठीक है। तो nurturing the neighbourhood first policy with Sri Lanka import for the import for India to preserve the strategic interest in the Indian Ocean. यानी कि भारत क्या कर सकती है इस क्राइसिस के अवसर को, ठीक है, इस क्राइसिस के बोल सकते हो कि जो क्राइसिस का जो फायदा है, इंडिया बेसिकली क्या कर सकती है कि इसका अवसर का लाभ उठा सकती है, इस अवसर का लाभ उठा सकती है और वो श्रीलंका के साथ जो है वो अपना अच्छा रिलेशन बना सकती है जो हमें हिंद महासागर में और मजबूत बना देगा। तो thank you for attending the session guys. I hope कि जो वीडियो हो आपको अच्छी लगी होगी, तो please do like and do share with your friend and do subscribe also. Join our Telegram channel Defence Student Community. Guys आप नेक्स्ट टॉपिक कमेंट करके वीडियो में कमेंट करके आप गाइज आप कमेंट करके नेक्स्ट टॉपिक बता सकते हैं, आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। नेक्स्ट वीडियो आपके कमेंट पे आएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।